Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम th January का Indian Express डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like share and subscribe. तो यहाँ पर आपको दो क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, आप इनके आंसर्स देना कमेंट सेक्शन में। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, Hutus and Tutsis recently seen in news belong to Namibia, Rwanda, Kenya, Zimbabwe. Second question है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। तो यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स आपको दिए जा रहे हैं। फर्स्ट है, at the Mahabodhi temple the Buddha is sitting in the Bhumi Sparsh Mudra where his hand is pointing towards the ground. Second statement है, भूमि स्पर्श मुद्रा सिग्निफाइज प्रीचिंग। तो इन दोनों स्टेटमेंट्स में से आपको बताना है कौन सा ठीक है इसमें। तो which of the above statements is are correct, one only, two only, both one and two, neither one not two. तो इनके आंसर्स मैं आपको दे रही हूँ अभी। The Hutus and Tutsis recently seen in news belong to, तो ये बिलोंग करते हैं रवांडा को। सेकंड क्वेश्चन है, at the Mahabodhi temple the Buddha is sitting in the Bhumi Sparsh Mudra where his hand is pointing towards the ground. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो सेकंड स्टेटमेंट है कि भूमि स्पर्श मुद्रा सिग्निफाइज प्रीचिंग, तो ये बिल्कुल गलत है। At the Mahabodhi temple, the Buddha is sitting in the Bhumi Sparsh Mudra where his hand is pointing towards the ground. It symbolizes earth as being witness to his enlightenment. तो भूमि स्पर्श मुद्रा यहाँ पर सिंबलाइज करता है जो मदर अर्थ है वो विटनेस है टू बुद्धा's एनलाइटनमेंट। इसके अलावा यहाँ पर प्रीचिंग को कौन सिग्निफाई करता है, तो धर्म चक्र मुद्रा जो है वो यहाँ पर प्रीचिंग को सिग्निफाई करती है। तो at Sarnath where the Buddha gave his first sermon, the stone statue has a hand gesture called the Dharma Chakra Mudra which signifies preaching. तो यहाँ पर भूमि स्पर्श मुद्रा सिग्निफाई करती है earth as being witness to his enlightenment, और यहाँ पर धर्म चक्र मुद्रा सिग्निफाई करती है प्रीचिंग को। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर फर्स्ट पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, आप देख सकते हैं। बाकी ये जो सिक्योरिटी ब्रीच हुआ ये हम एक्सप्लेन सेक्शन में थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे, बाकी इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। आगे चलते हैं हम, आप देख सकते हैं कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर भी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये हम डिस्कस कर लेते हैं। Are children getting legal aid? तो यहाँ पर बच्चे जो कन्फ्लिक्ट विद द लॉ में होते हैं, क्या उनको यहाँ पर प्रॉपर लीगल एड प्रोवाइड हो रही है? क्योंकि ऐसा देखा गया है कि उनको यहाँ पर बेल मिलने में काफ़ी टाइम लग जा रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो an expert committee will inquire into the effectiveness of legal aid available to children in conflict with the law and the reason for delays in bail and release of the children. तो पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया गया है by the Delhi commission for the protection of child rights, जिसने यहाँ पर एक फॉर्मल इंक्वायरी ऑर्डर की है। Apart from this, they also need to record the duration of the children's stay in these institutions कि इनको इंस्टीट्यूशन से बाहर निकलने में इतना टाइम क्यों लग जा रहा है, इतना डिले क्यों हो रहा है, क्या उनको यहाँ पर लीगल एड प्रोवाइड नहीं की जा रही है, तो क्वालिटी कैसी उनको लीगल सर्विसेज अवेलेबल कैसी कराई जा रही हैं, उनका एक्सपीरियंस कैसा रहता है पुलिस के साथ, या फिर उनका सोशल और इकोनॉमिक एजुकेशनल स्टेटस कैसा है उन बच्चों का जिनमें ज़्यादातर यहाँ पर जुवेनाइल डेलिक्वेंसी देखी जा रही है। A source said this inquiry initiated after interactions with some children in an observation home showed that they did not know why they had been placed there and were not acquainted with their lawyer. तो यहाँ पर उनका लॉयर्स के साथ एक्वेंटेंस नहीं हो रहा, उनको ये भी नहीं पता बच्चों को कि उनको इन इंस्टीट्यूशंस में रखा क्यों गया है। तो यहाँ पर एक इंक्वायरी होगी, फिर देखा जाएगा कि जुवेनाइल डेलिनक्वेंसी के ब-, चलते जिन बच्चों को यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस में डाला गया है तो उनको यहाँ पर निकलने में इतना टाइम क्यों लग रहा है। आगे चलते हैं।
अब यहाँ पर उत्तराखंड हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को यही बोला है कि यहाँ पर एक ऑप्शन कंसिडर करना चाहिए कि वर्चुअल रैलीज कराई जाएँ, क्योंकि अगर वर्चुअल रैलीज नहीं होंगी तो उसकी वजह से यहाँ पर कोविड के जो केसेस हैं उसमें स्पाइक देखने को मिल सकता है। तो amid rising COVID nineteen cases in the state, Uttarakhand High Court on Wednesday asked the Election Commission of India to consider the virtual rallies and online voting for the upcoming assembly elections in the state. तो यहाँ पर कुछ उत्तराखंड हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को बोला है कि वर्चुअल रैलीज को यहाँ पर कंसिडर किया जाए। यहाँ पे मतुआ कम्युनिटी कहाँ को बिलोंग करती है? तो वेस्ट बंगाल को, तो सिर्फ इसमें इतना ही है। Smarting from poll setbacks and desertions, the West Bengal BJP is now facing a new challenge, the ire of the leaders of the Matua community. अब यहाँ पर जुलाई 2022 को यहाँ पर जो प्रेसिडेंशियल टर्म है वो ख़त्म हो जाएगा, तो यहाँ पर प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होंगे। इसके अलावा राज्यसभा में भी मेंबर्स के लिए इलेक्शन होंगे। तो आपको बस ये पता होना चाहिए कि राज्यसभा के इलेक्शन का प्रोसीजर क्या होता है और यहाँ पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कैसे होते हैं और कौन किसमें वोट करता है। तो while the president is elected by an electoral college comprising MPs and MLAs, Rajya Sabha members are elected by an electoral college of MLAs of the particular state assembly. तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए तो यहाँ पर एक इलेक्टोरल कॉलेज बनता है एमपीज और एमएलएज का, लेकिन यहाँ पर राज्यसभा के जो मेंबर्स इलेक्ट होते हैं वो होते हैं by an electoral college of MLAs of the particular state assembly. बाकी आप लक्ष्मीकांत से प्रेसिडेंट का चैप्टर रिवाइज कर लेना और ये भी पढ़ लेना पार्लियामेंट में कैसे कौन से इलेक्शंस होते हैं, ताकि आपको पता हो कहाँ पे सीक्रेट बैलेट होता है, कहाँ क्या होता है। Odisha amends law eases process to sell lease Jagannath temple land. अब यहाँ पर उड़ीसा कैबिनेट ने एक अमेंडमेंट पास किया है to Shri Jagannath temple act of 1954, जिसमें यहाँ पर जो भी लैंड ओन किया गया है टेंपल के द्वारा वो आसानी से बेचा जा सकता है या फिर लीज किया जा सकता है और उसके लिए यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो following the amendment the temple administration and officials concerned have power to sell और lease out temple land without any approval from the state government. इस, इससे पहले जिन लोगों ने ये जो टेंपल के नाम पे लैंड था उसको ऑक्यूपाई कर रखा था, बहुत टाइम से ऑक्यूपाई कर रखा था, तो अगर उनके नाम पर भी लैंड ट्रांसफर होना पड़ता था तो उसकी वजह से काफ़ी डिले होता था। तो इस प्रोसेस को डिसेंट्रलाइज करने के लिए ये यहाँ पर एक अमेंडमेंट किया गया है जिसमें यहाँ पर Shri Jagannath temple act of 1954 को सिंप्लीफाई किया जाएगा ताकि यहाँ पर आसानी से लीज आउट किया जा सके, लैंड को बेचा जा सके विदाउट एनी गवर्नमेंट अप्रूवल। तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो following the amendment the process will be decentralised and decisions will be taken at various levels. आगे चलते हैं, सी डी एस चॉपर क्रैश, ये बेसिकली वेदर ख़राब था जिसकी वजह से ऐसा हुआ। तो एविएशन टर्म्स में एक टर्म होता है कंट्रोल्ड फ्लाइट इनटू टेरेन। अब कंट्रोल फ्लाइट इनटू टेरेन का मतलब ये होता है जब पायलट कंट्रोल कर रहा होता है एयरक्राफ्ट तो उस समय विजिबिलिटी कम होती है, जिसकी वजह से कोई भी सरफेस को अनइंटेंशनली कभी-कभी हिट हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो चॉपर है वो क्रैश हो जाते हैं। तो C I F T aviation term है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन हमने डिस्कस कर लिया। Odisha child panel raises concern over marriage age bill. तो कल अगर आपने हिंदू का न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो कल के हिंदू के न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ आई थी जिसमें एक प्रॉब्लम बताई गई थी अनवेड मदर्स की। अब अनवेड मदर्स जैसे अट्ठारह साल यहाँ, अट्ठारह साल यहाँ पर कंसेंशुअल एज है सेक्स की, लेकिन यहाँ पर जो शादी की एज है वो यहाँ पर 21 साल कर दी गई है। तो यहाँ पर जो 18 साल से लेकर 21 साल का ये टाइम पीरियड है, 3 साल का, उसमें यहाँ पर अनवेड मदर्स के केसेस देखे जा सकते हैं। तो ये एक प्रॉब्लम बताई गई थी। बाकी यहाँ पर और भी प्रॉब्लम्स इंस्टेट की गई है। तो change of legislation in isolation will never stop child marriage. तो यहाँ पर सिर्फ लेजिस्लेशन को चेंज करने की वजह से चाइल्ड मैरिजेज नहीं रुकने वाली हैं, क्योंकि इससे पहले भी तो यहाँ पर अट्ठारह साल की उम्र थी, तो क्या अट्ठारह साल से कम की उम्र की लड़कियों की शादी नहीं होती थी? तो ऑफकोर्स होती थी। तो इसको बदलने के लिए यहाँ पर सोशियो बिहेवियरल चेंज लाने की ज़रूरत है among the parents in the community. इसके अलावा यहाँ पर जो इंडिया का मोस्ट सिग्निफिकेंट स्ट्रक्चर है पेट्रियार्की, उसको यहाँ पर चैलेंज करने की ज़रूरत है। तो factors like distressness and poverty, patriarchal norms, lack of opportunity for schooling and employment are still contributing in the prevalence of child marriage. तो अगर इन फैक्टर्स के ऊपर काम किया जाएगा तो अपने आप ही यहाँ पर जो मैरिजेबल एज है वो डिले हो जाएगी, फिर उसके लिए लेजिस्लेशन लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पर सोशियो बिहेवियरल चेंज लाने की ज़रूरत है, ना कि आपको ऐसा लगता है कि अगर आप लेजिस्लेशन लाकर यहाँ पर मैरिजेबल एज में डिले करवा पाओगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आगे चलते हैं हम। नो मिक्सिंग कोविड प्रिकॉशन। तो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि एक्सपर्ट टीम का ये कहना है कि जो प्रिकॉशनरी डोज दी जाए वो यहाँ पर किसी और वैक्सीन की दी जाए, उससे पहले जो वैक्सीन लगी हो, लेकिन गवर्नमेंट का यही कहना है वही डोज दी जाएगी जो उससे पहले दो डोजेज ली गई हो जिस भी वैक्सीन की। तो precautionary vaccine dose to be given, basically precautionary dose वही बूस्टर डोज है जो कि हम पढ़ रहे थे। तो precautionary vaccine dose to be given to health care and frontline workers and individual sixty years and above with comorbidities will be the same as that of the first two doses. तो बेसिकली यहाँ पर यही बताया गया है। अब यहाँ पर चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा इंडिया में, उसके लिए एक्शन प्लान लॉन्च कर दिया गया है। तो union minister for environment on Wednesday launch the action plan for introduction of cheetah in India. अब ये कहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाएगा? तो इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा कूनो पालपुर नेशनल पार्क जो कि है मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश में इसको लॉन्च बेसिकली इंट्रोड्यूस किया जाएगा चीता को। चीता जो है इंडिपेंडेंट इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका था और ये ओनली लार्ज कार्निवोर है जो कि इंडिपेंडेंट इंडिया में यहाँ पर एक्सटिंक्ट हो गया था, नाइनटीन फिफ्टीज़ में ही एक्सटिंक्ट हो गया था due to hunting and loss of habitat. अभी यहाँ पर वापस से इंट्रोड्यूस किया जाएगा। कहाँ से लेकर आया जाएगा? तो लगभग आठ से बारह चीता लेकर आया जाएगा from the South Africa, Namibia and Botswana, which have the world's largest population of the animal. और बिग कैट्स को यहाँ पर Kuno Palpur national park in Madhya Pradesh में रखा जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। Tighten the net. As per the telecom regulatory authority of India, लगभग यहाँ पर 825 मिलियन इंटरनेट यूजर्स हैं। तो ज़्यादातर तो यहाँ पर जो इंटरनेट यूजर्स हैं वो तो जेन्यून है, लेकिन कुछ रग एलिमेंट्स तो हर जगह होते हैं। तो वैसे ही कुछ इंटरनेट यूजर्स भी ऐसे हैं जो कि रग हैं, but such rogue elements have the lethal capability to create havoc in the nation. अब जैसे कि यहाँ पर गिटहब का केस है जिसमें बुल्ली बाई ऐप्स बनाई गई, सुल्ली बाई ऐप्स बनाई गई और उसमें यहाँ पर मुस्लिम वुमेन को ऑक्शन करने की कोशिश की गई। तो ऐसा कुछ किया जा रहा है जिसमें लोगों के अरेस्ट भी शुरू हो चुके हैं। अब according to the author, CERT In बहुत अच्छा काम कर रही है, क्रिमिनल्स को यहाँ पर ट्रैक डाउन कर रही है। इसके अलावा और भी केसेस हैं जो कि सामने नहीं आते हैं, जिसमें जो वुमेन है वो यहाँ पर साइबर बुलिंग को फेस करती हैं, स्टॉकिंग को फेस करती हैं, थ्रेट्स को फेस करती हैं, ब्लैकमेल को फेस करती हैं।
इसके अलावा जब यहाँ पर पेरेंट्स अप्रोच करते हैं पुलिस को तो वो पुलिस को ये बोलते हैं कि आप यहाँ पर फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च मत करो, लेकिन आप यहाँ पर कुछ एक्शन लो। इसकी वजह से हमें ट्रैक में दिखता नहीं, हमें ट्रैक रिकॉर्ड में दिखता नहीं कि कितने केसेज हैं। तो marriage being a very delicate affair in India, the slightest aspersion on the bride's character can lead to cancellation of the ceremony. अब क्या होता है कि अगर यहाँ पर पुलिस केस किया जाएगा, फॉर्मल पुलिस केस, तो यहाँ पर कम्युनिटी में पता चल जाएगा ठीक है यहाँ पर फॉर्मल पुलिस केस हुआ है, यहाँ पर मॉब फोटोज़ को यहाँ पर इंटरनेट पर लीक किया गया, जिसकी वजह से यहाँ पर जो लड़की के कैरेक्टर के ऊपर बात आ जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं वो यहाँ पर फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च नहीं करते हैं। अगर यहाँ पर फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च नहीं की जाती है उसकी वजह से हमें एनसीआरबी में बहुत कम केसेस देते देखते हैं यहाँ पर साइबर क्राइम्स के, लेकिन एक्चुअली जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर जो रिलेक्टेंस है पेरेंट्स की यहाँ पर फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च ना करने की, उसको बदलने की ज़रूरत है। तो stark reality is that cyber blackmailing, stalking and bullying is a humongous issue. तो ये बहुत बड़ा इशू है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी होता है वुमेन को भी, उनकी फैमिलीज को भी। It is not confined to metros और peculiar to a particular caste और कम्युनिटी। यहाँ तक कि जो स्मॉल टाउन्स है वहाँ तक भी ये जो साइबर क्रिमिनल्स के केसेस हैं वो पहुँच चुके हैं। Reluctance to report is however common, लेकिन हर जगह ये देखा गया कि भले ही वो मेट्रो सिटीज़ क्यों ना हो, लोग यहाँ पर रिपोर्ट करने से डरते हैं क्योंकि उनको ये लगता है कि फिर उनके कैरेक्टर के ऊपर सवाल उठाए जाएंगे। NCRB statistic shows that total cyber crimes in India during 2020 were 50,000। तो सिर्फ यहाँ पर हमें साइबर क्राइम्स दिखाए जा रहे हैं कि 2020 में सिर्फ 50,000 हुए हैं और अगेंस्ट वुमेन सिर्फ 10,000 हुए हैं। तो ये जो स्टैटिस्टिक्स है ये सिर्फ fraction of the ground reality, ground reality बहुत ज़्यादा है। The reluctance to report register the crimes is encouraging and emboldening cyber criminals. अब यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं वो यहाँ पर रिलक्टेंस दिखाते हैं। इसके अलावा रिलक्टेंस की वजह से ये जो साइबर क्रिमिनल्स हैं ये और ज़्यादा इनकरेज होते हैं, इनको फिर लॉ का डर ही खत्म हो जाता है। They have become reckless experts in changing one image to another using morphing tools and videos. तो वो कैसे यहाँ पर इमेज को मॉर्फ कर देते हैं in evading law enforcement agencies. तो यहाँ पर वो फोटोज़ को मॉर्फ करते हैं जिसकी वजह से स्टॉकिंग करते हैं, थ्रेट करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं। However registering a criminal case is the first crucial step. लेकिन यहाँ पर हम साइबर क्रिमिनल के केसेस में देख रहे हैं, साइबर स्टॉकिंग के केसेस में, कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो ही नहीं रहा फॉर्मल कंप्लेंट का, तो वो माइंडसेट बदलने की ज़रूरत है। Another step could be to increase awareness about cyber safety and security so that youth, especially young girls and women, take proper precautions while surfing the virtual world. इसके अलावा यहाँ पर अवेयरनेस बढ़ाने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो यंग लोग हैं उनके अंदर अवेयरनेस बढ़ाने की ज़रूरत है कि ये जो वर्चुअल वर्ल्ड है उसको सर्फ करते समय आपको अपने डेटा का बहुत ध्यान रखना है कि आपका जो डेटा है वो आप किसको दे रहे हो। This can't be left to the law enforcement agencies. School, colleges, universities and communities must take an active role in educating their wards about the rampant cyber abuse. तो यहाँ पर बच्चों को समझाने की ज़रूरत है, फैमिली से भी सोशलाइजेशन होने की ज़रूरत है कि यहाँ पर बच्चों को पता चले कि साइबर अब्यूज़ होता है, इसीलिए सेफ्टी मेजर्स हमेशा यहाँ पर लेने चाहिए। बाकी यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने की ज़रूरत है और ज़्यादा साइबर सेल्स लाने की ज़रूरत है, पुलिस स्टेशन को रेगुलर ट्रेनिंग प्रोवाइड करने की ज़रूरत है यहाँ पर। इसके अलावा जो फॉरेंसिक लेबोरेटरीज उसकी कैपेबिलिटी बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि यहाँ पर जो साइबर बुलिंग से रिलेटेड एविडेंसेज हो उनको यहाँ पर आसानी से कलेक्ट किया जा सके, ताकि यहाँ पर अरेस्ट किया जा सके। तो it is highly technical job requiring sharp skills as the virtual world is constantly changing at an unimaginable speed. अब हमें साइबर सेल बढ़ाने की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर को रैंप अप करने की ज़रूरत है, इसीलिए क्योंकि जो टेक्नोलॉजी वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, वर्चुअल वर्ल्ड बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो हमें उस पेस से बढ़ने की ज़रूरत है, तभी हम ऐसे क्राइम्स को रोक पाएंगे।
Fast trial of cyber crimes, इसके अलावा जो यहाँ पर फास्ट ट्रैक कोर्ट्स एस्टेब्लिश करनी चाहिए ताकि जो साइबर क्राइम्स है उनका जल्द से जल्द ट्रायल हो सके। अगर हम एनसीआरबी के रिकॉर्ड से देखें तो 2020 में सिर्फ 9 केसेस ऑफ साइबर क्राइम को यहाँ पर कंप्लीट किया गया और हमें यहाँ पर साइबर क्राइम में कन्विक्शन रेट देखने को मिल रहा है 66.7%। तो कन्विक्शन रेट भी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पर कोशिश करनी चाहिए कि जल्द से जल्द यहाँ पर जो केसेस हैं उनको निपटाया जाए। तो बेसिकली जो ऑथर हैं वो हैं I P S officer who retired as D G bureau of police research and development. तो उनको बेसिकली यहाँ पर इनसाइड डिटेल्स पता होंगी कि यहाँ पर साइबर क्राइम्स कितने ज़्यादा हो रहे हैं और एनसीआरबी में हमें जो दिखता है डेटा में वो बहुत कम है। आगे चलते हैं, माइंडिंग द जेंडर गैप। तो यहाँ पर यही बताया गया जो विमेन की मैरिजेबल एज में डिले किया गया है, 18 साल से 21 साल किया गया, वो बिल्कुल ठीक है। तो India has taken a progressive step to realise goal 5। तो एसडीजी का जो गोल 5 है जो बात करता है यहाँ पर जेंडर इक्वालिटी को इंश्योर करना है, तो हम उसकी तरफ थोड़ा बढ़े हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर मैरिजेबल एज को इक्वल किया है फॉर बोथ। इंडिया ने यहाँ पर all forms of discrimination against women in 1993 elimination की बात की थी 1993 में, उसको रेटिफाई किया था इंडिया ने इस कन्वेंशन को। आर्टिकल 16 बात करता है कि चाइल्ड मैरिज को पूरी तरीके से फॉरवर्ड किया जाए और इसके अलावा जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर कोशिश करे कि minimum marriage age for women यहाँ पर इन्फोर्स की जाए। तो हमने यहाँ पर रेटिफाई तो बहुत पहले कर दिया था, लेकिन मैरिजेबल एज को इंश्योर करने में बेसिकली हमें आज 2022 आ चुकी है। Since 1998 India has had national legislative exclusively on human rights protection. तो ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन के लिए जो हमने यहाँ पर इंटरनेशनल कन्वेंशन को रेटिफाई किया उसको लेकर तो हमने लॉज बना दिए, लेकिन हमने विमेन के लिए जो बात की कि हम जेंडर इक्वालिटी इंश्योर करेंगे उसके लिए लॉज बनाने में हमें इतना टाइम लग गया। द रिग्रेसिव परसेप्शन, अब ये रिग्रेसिव परसेप्शन जो है रिगार्डिंग विमेन की, यहाँ पर जो औरतें होनी चाहिए वो कम एज में छोटी होनी चाहिए एज़ कंपेयर टू मेन, शादियों में ऐसा माना जाता है। तो it has been establish that child marriage exposes women to early pregnancy. लेकिन चाइल्ड मैरिज की वजह से क्या होता है, अर्ली प्रेगनेंसी की प्रॉब्लम होती है, मैल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम होती है, वॉयलेंस की प्रॉब्लम होती है। इसीलिए prohibition of child marriage act में यहाँ पर 18 साल विमेन के लिए रखी गई थी और 21 साल यहाँ पर मेन के लिए रखी गई थी। द एज ऑफ वोटिंग, अब ऑथर ने यहाँ पर एक ये पॉइंट दिया है, जब वोटिंग की एज दोनों के लिए बराबर हो सकती है मैन और विमेन के लिए, तो यहाँ पर मैरिजेबल एज दोनों के लिए बराबर क्यों नहीं हो सकती है। The difference in criteria was more social than biological. तो यहाँ पर विमेन की एज 18 रखी गई और मैन की एज 21 रखी गई, तो इसका कोई बायोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है कि ऐसा क्यों किया गया, इसका सोशल एक्सप्लेनेशन है क्योंकि जनरल आर्ग्यूमेंट्स जो इंडियन सोसाइटी में प्रिवेल करते हैं वो ये हैं that women should be younger in a marriage union have faded with time. तो यहाँ पर जो पहले एक ये आर्ग्यूमेंट है जो विमेन है वो यंगर होनी चाहिए ना मैरिज में, लेकिन ये आर्ग्यूमेंट अब खत्म हो चुका है, इसीलिए यहाँ पर ज़रूरत है हम भी यहाँ पर मॉडर्न वैल्यूज़ के साथ आगे बढ़ें, जो कि मॉडर्न वैल्यू है एक इक्वालिटी की। तो today women stand on equal footing to men in all possible spheres of life. Equality emanates from equal laws and social transformations are both the precursors of laws. फिर यहाँ पर all India survey on higher education के डेटा से भी पता चल रहा है जो फीमेल स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट है हायर एजुकेशन में वो बढ़ रहा है। 46.2% हुआ करता था 2015-16 में, अब यहाँ पर 49% हो चुका है।
Ujjwala to Mudra to Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, तो यहाँ पर वुमेन एम्पावरमेंट की कोशिश की जा रही है from various schemes. The institution of marriage in India is one of the pillars that hold up to the customs of the norms of society. तो यहाँ पर मैरिज का ही एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन था जो कि अभी तक यहाँ पर कस्टम के अकॉर्डिंग चल रहा था, लेकिन अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक डिसीजन ये लिया कि मैरिजेबल एज दोनों की इक्वल कर दी जाएगी। तो presently child marriage is voidable. तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि चाइल्ड मैरिज को यहाँ पर वॉइडेबल डिक्लेयर किया जा सकता है अगर यहाँ पर कि कोई भी पार्टी यहाँ पर दो साल के अंदर अंदर यहाँ पर पिटीशन फाइल कर देती है, तो यहाँ पर जो चाइल्ड मैरिज है उसको यहाँ पर वॉइडेबल डिक्लेयर किया जा सकता है। आगे चलते हैं, यहाँ पर कुछ ड्रग्स के नाम बताए गए हैं जो कि हम देख लेते हैं। ड्यूरिंग द सेकेंड वेव यहाँ पर बहुत सारी मेडिकेशंस दी गई लोगों को जो कि बेसिकली नहीं दी जानी थी, उनसे कोई ऐसा कुछ कोविड नाइन्टीन कम नहीं हो रहा था। जैसे कि following drugs should be avoided: favipiravir, ivermectin, azithromycin, doxycycline, hydro hydroxychloroquine, इसके अलावा plasma, vitamin C, D, zinc. तो ये सारी नहीं लेनी थी ड्रग्स, लेकिन दी गई, और जिसकी वजह से यहाँ पर म्यूकोरमाइकोसिस के केसेस बढ़ केसेस बढ़ने लगे, ब्लैक फंगस के केसेस बढ़ने लगे, क्योंकि ज़्यादा ड्रग्स की वजह से ये हमें ब्लैक फंगस के केसेस देखने को मिले। तो अकॉर्डिंग टू द ऑथर बस एक ही ड्रग थी जो कि सही निकली, वो थी कॉर्टिको स्टेरॉइड्स, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत बड़ा रोल था इसको कोविड को सेव करने के लिए। लेकिन ये भी तभी देनी चाहिए जब यहाँ पर ऑक्सीजन लेवल यहाँ पर 92 से कम हो जाए। तो corticosteroid should only be prescribed when oxygen levels fall below threshold of 92%। इसके अलावा अगर इसको बहुत जल्दी आप यूज़ कर लोगे कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, ऑक्सीजन लेवल इतना कम नहीं भी हुआ हो, तो उसकी वजह से रैपिड डिटोरेशन हो सकता है इंडिविजुअल्स में, और यहाँ पर रिस्क भी बढ़ जाता है म्यूकोरमाइकोसिस का। तो जो यहाँ पर सेकंड वेव के बाद यहाँ पर ब्लैक फंगस के केसेस देखने को मिले, वो इसीलिए देखने को मिले थे क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा मेडिकेशन ले ली गई थी। तो ये एक प्रॉब्लम है, ये भी इंपॉर्टेंट था नहीं, और यहाँ पर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पर है द कोर्ट्स ड्यूटी। तो कल हमने देख लिया था कि हेट स्पीच होती है तो यहाँ पर कोर्ट को स्टेप इन करना चाहिए। इसके अलावा ये भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। ऑस्ट्रेलिया और जापान ने यहाँ पर एक सिक्योरिटी अलायंस साइन किया है। तो Australia and Japan will sign a treaty on Thursday to increase defence and security cooperation in a move that has been hailed as historic but which might anger China. तो चाइना इससे नाराज़ हो सकता है क्योंकि इससे पहले यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने ऑकस भी साइन किया जिसमें यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन्स मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया है वो चाइना के अगेंस्ट काउंटर करने के लिए अपने एलाइज बना रहा है। कजाकिस्तान में यहाँ पर इमरजेंसी का स्टेट डिक्लेयर कर दिया गया है क्योंकि वहाँ पर एलपीजी के जो प्राइस हैं वो एक बार में हंड्रेड परसेंट बढ़ा दिए गए, जिसकी वजह से यहाँ पर लोग प्रोटेस्ट करने लगे और यहाँ पर इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई। चाइना में डेमोग्राफिक क्राइसिस आ सकता है क्योंकि दस रीजन चाइना के ऐसे हैं जिसमें यहाँ पर जो फर्टिलिटी रेट है वो वन परसेंट से नीचे चला गया, जो बर्थ रेट है वो वन परसेंट से नीचे चला गया। तो birth rates in ten of China's provincial level regions fell below one percent in twenty twenty. ये बेसिकली चाइना की पॉलिसीज़ की वजह से चाइना ने यहाँ पर वन चाइल्ड पॉलिसी यहाँ पर लेकर आ गए थे। उसके बाद यहाँ पर 2016 में टू चाइल्ड पॉलिसी भी कर दी थी, लेकिन उसके बाद भी ये जो डेमोग्राफिक क्राइसिस की प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं हो पा रही है। इसीलिए अब चाइना फोर्स कर रहा है लोगों को कि वो यहाँ पर थ्री चाइल्ड पॉलिसी की तरफ जाएँ। उसके लिए यहाँ पर जो चाइना है बहुत सारे मेजर्स भी अनाउंस कर रहा है। आगे चलते हैं, इकॉनमी पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ओमिक्रॉन की वजह से सारे सेक्टर्स के ऊपर कोई ना कोई प्रभाव पड़ रहा है।
How PM security is plan. अब यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी कैसे प्लान की जाती है, तो यहाँ पर इशू क्या हुआ, with the prime minister's cavalcade stranded on a flyover in Punjab Firozpur district for over 15 minutes due to a protest. वहाँ पर प्रोटेस्ट चल रहा था जिसकी वजह से यहाँ जो प्राइम मिनिस्टर का कैवलकेड था उसको यहाँ पर लगभग 20 मिनट तक वेट करना पड़ा और वो अपने जो उनका रैली का वेन्यू था वहाँ तक वो नहीं पहुँच पाए। तो प्लानिंग जो होती है पीएम की सिक्योरिटी की वो एक एलेबोरेट एक्सरसाइज होती है जिसमें यहाँ पर सेंट्रल एजेंसीज भी इन्वॉल्व होती हैं, स्टेट पुलिस फोर्सेज भी इन्वॉल्व होते हैं। इसमें एसपीजी जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है वो होती है प्रॉक्सीमेट सिक्योरिटी, लेकिन जो यहाँ पर ओवरऑल सिक्योरिटी होती है वो यहाँ पर प्रोवाइड करनी होती है टू द स्टेट पुलिस। लेकिन स्टेट पुलिस में कुछ लैप्सेस देखने को मिले जिसके कारण ये सब देखने को मिला। The significance of Delhi government's recognition to the fifth Sikh Takht. तो ऐसा पहली बार नहीं कि यहाँ पर फिफ्थ सिक्स तख्त को रिकॉग्नाइज किया गया है, इससे पहले यहाँ पर होम मिनिस्ट्री कर चुकी है। तो it was back in 1999 that Takht Damdama Sahib was recognised as the fifth Sikh Takht by the union home ministry. तो ऐसा पहली बार नहीं है, इससे पहले भी अमेंडमेंट करके यहाँ पर फिफ्थ सिक्स तख्त को रिकॉग्नाइज कर लिया गया था। तो ahead of the Punjab assembly election, तो पंजाब असेंबली इलेक्शंस आने वाले हैं, इसीलिए आम आदमी पार्टी ने यहाँ पर रिलीजियस डिमांड के लिए दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट 1971 में अमेंडमेंट किया और यहाँ पर तख्त दमदमा साहिब को फिफ्थ तख्त ऑफ सिक्स ऐसे रिकॉग्नाइज किया। अब तख्त क्या होता है? तख्त का मतलब होता है throne, is a seat of temporal authority for Sikhs. There are 5 Sikh Takht, तो यहाँ पर 5 सिख तख्त हैं जिसमें कि 3 पंजाब में है, एक महाराष्ट्र में, एक बिहार में। सबसे जो पुराना है वो अकाल तख्त, तो located in Amritsar, it is the oldest of the Takht and considered supreme among the 5। तो ये पांचों तख्त में सबसे ज़्यादा सुप्रीम माना जाता है। 1606 में इसको यहाँ पर इस्टेब्लिश किया था by Guru Hargobind, who succession as the sixth Guru after the execution of his father Guru Arjan Dev. तो गुरु अर्जन देव के बाद यही उनके सक्सेसर थे गुरु हरगोबिंद, जिन्होंने यहाँ पर अकाल तख्त को स्टैब्लिश किया था। अकाल तख्त एक रेज्ड प्लेटफॉर्म है that he built in front of the causeway leading to the sanctum sanctorum. तो यहाँ पर गोल्डन टेम्पल के सैंक्टम सैंक्टोरम में जाने के लिए ये अकाल तख्त यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था, जो कि सिंबलाइज करता है temporal authority, temporal authority and the political sovereignty of the Sikh community with the spiritual authority. तो यहाँ पर सिख कम्युनिटी की पॉलिटिकल सॉवरेनिटी और टेम्पोरल अथॉरिटी को ये चीज़ सिंबलाइज करती है। Akal Takht is a 5 storey building today. 5 storey में यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब स्टोर किए गए हैं। तो द 5 स्टोरी हाउसेज द गुरु ग्रंथ साहिब। अब यहाँ पर और क्या क्या तख्त के नाम है वो भी हम देख लेते हैं। तो तख्त केसरगढ़ साहिब, तख्त पटना साहिब, तख्त हजूर साहिब, तख्त दमदमा साहिब। अब ये जो बाकी 4 तख्त हैं ये यहाँ पर रिलेटेड हैं टू द गुरु गोबिंद सिंह। बाकी हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, अब हम आगे चलते हैं। बस आज के न्यूज़पेपर में इतना ही। आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया हो। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.